Subscribe this channel to get more update and then click on bell icon to get notification.
Hello friends, welcome at N S knowledge point. आज हम लोग जो STATISTICS है सांख्यिकी, उसका जो टेंथ पार्ट है उसमें हम लोग देखते हैं टेबुलेशन। टेबुलेशन bpsc mains के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा है और हमेशा इसी क्वेश्चन पूछते रहा है। और टेबुलेशन ऐसे भी STATISTICS का बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है, क्योंकि टेबुलेशन के बिना STATISTICS एक्सप्लेन करना बहुत मुश्किल होता है। एक टेबुलेशन ही ऐसा प्रोसेस होता है जिसके थ्रू हम लोग डाटा को डाटा को बहुत हम लोग अच्छे ढंग से एक्सप्लेन कर सकते हैं और विजुअली काफ़ी क्लियरली दिखा सकते हैं। तो हम लोग आज टेबुलेशन को देखते हैं। टेबुलेशन सबसे पहले समझते हैं कि टेबुलेशन है क्या। टेबुलेशन का मतलब हो गया ये table that summarizes data by using columns and rows. Tabulation is the process of condensation of data for convenience in statistical processing, presentation and interpretation of the information contained therein. मतलब टेबुलेशन क्या है, एक टेबल को समराइज डाटा रहता है, उसमें हम लोग एक डाटा को जो हम लोग जो जगह बनाते हैं उसको हम लोग रो और कॉलम की मदद से हम लोग एक टेबल बनाते हैं। और टेबुलेशन उस प्रोसेस को भी कहा जाता है जिसमें कि हम लोग डाटा को एक ऐसा स्टैटिस्टिकल प्रोसेसिंग में हम लोग डालते हैं, ऐसा स्टैटिस्टिकल प्रोसेसिंग करते हैं जो कि डाटा को समझने में बहुत कन्वीनियंस होता है, काफ़ी आसानी होता है। प्रेजेंटेशन और इंटरप्रिटेशन मतलब डाटा को जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन है उसको एक टेबल में आप प्रेजेंट कर दिए, या फिर जो टेबल में डाटा दिया हुआ है उसको आप इंटरप्रेट इंटरप्रिटेशन किए, उसको निकाल लिए। तो ये जो है ना, ये टेबुलेशन का सबसे इम्पोर्टेंट खासियत होता है कि आप डाटा को बहुत अच्छा से प्रेजेंट भी कर सकते हैं और जो डाटा दिया हुआ है टेबल में उसको आप इंटरप्रेट भी कर सकते हैं, उसे निकाल भी सकते हैं। डाटा का भी इम्पोर्टेंस क्या है, टेबुलेशन का इम्पोर्टेंट क्या है, इम्पोर्टेंट ऑफ टेबुलेशन। टेबुलेशन में it is a simplifies complex data, यानी बहुत कॉम्प्लेक्स डाटा को एक सिंप्लीफाई कर देता है। दूसरा है it facilitates the comparison, वो तुलना करने में, कंपेयर करने में बहुत आसानी होती है। It presents data in true perspective, data को एक ट्रू सेंस में, एक रियल सेंस में दिखलाता है। And figures can be worked over more easily, figures के थ्रू यानी जो भी हमारे पास राउंड फिगर्स नंबर हो गए उसको हम लोग इजीली इस टेबल के थ्रू शो कर सकते हैं। And it gives identity of the data, एक डाटा को एक क्लियर कट उसको आइडेंटिटी मिलता है, एक पहचान मिलता है कि वो डाटा किसका है। तो ये हमारा इम्पोर्टेंस हो गया टेबुलेशंस का, टेबुलेशन का। अब हम लोग देखें तो टेबुलेशन में जो बेसिकली होता है रोज रोज हम लोग कहते हैं जो कि जो रोज होता है जो कि इस डायरेक्शन में होता है, इसको हम लोग कहते हैं हॉरिजॉन्टल जो होता है डाटा उसको हम लोग रो कहते हैं। और इसके अपोजिट जो कॉलम होता है कॉलम होता है जो हमारा वर्टिकल डाटा होता है, इसको हम लोग कॉलम कहते हैं। तो यानी वर्टिकल जो अरेंजमेंट हो गया उसको कॉलम कहेंगे और जो हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट हो गया उसको हम लोग रो कहेंगे। हम लोग देखते हैं types of tabulation. Tabulation basically तीन टाइप का होता है और भी इसको ज़्यादा भी टाइप का भी हो सकता है। तो टेबुलेशन को देखें तो टेबुलेशन में एक होता है सिंपल टेबुलेशन। सिंपल टेबुलेशन मतलब one way table one way tabulation, मतलब एक ही डायरेक्शन में है। जैसे कि वन वे टेबुलेशन के नीचे एग्जांपल दिया गया है, all questions can be answered one way table are independent of each other. जैसे कि इसमें वन वे टेबल में हो गया कि यहाँ पे किसी क्षेत्र का, किसी डिवीजन का पॉपुलेशन दिया गया, तो एक यहाँ पे एक हो गया डाटा हो गया, उसको डाटा को हम लोग टोटल दो भाग में डिवाइड कर दिए। एक हो गया डिवीजन शो कर रहा है, दूसरा जो डाटा है वो पॉपुलेशन शो कर रहा है। तो बिल्कुल वन वे डाटा है, मतलब सीधे वन वन लाइन में है, यानी दिल्ली है तो उसका पॉपुलेशन जितना है उतना है, उसी तरह से हैदराबाद है, उसी तरह से पटना, जो भी इसका पॉपुलेशन है स्ट्रेट फॉरवर्ड है। तो इसको हम लोग कहेंगे वन वे टेबल या फिर सिंपल टेबुलेशन। दूसरा में देखते हैं, दूसरा में होता है टू वे टेबल, मतलब यहाँ पे डिवीजन हो गया। जो वन वे था, वन वे में क्या था, वन वे में एक डिवीजन था, उसके साथ साथ दूसरा जो पॉपुलेशन था, वन वे बस इतना ही था। लेकिन अब टू वे है, यानी it gives information regarding to two mutually dependent question, मतलब एक साथ दो क्वेश्चन का जवाब दिया जाएगा जो कि आपस में जुड़े हुए हैं, यानी म्यूचुअली डिपेंडेंट है, म्यूचुअली एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। वैसे डाटा को हम एक साथ जवाब देंगे, यानी it gives information regarding two mutually dependent question, यानी दो क्वेश्चंस को इसमें जवाब दिया जाएगा। जैसे कि अगर डिवीजन में देख लिए तो डिवीजन में हो गया कि इधर दिल्ली हो गया, हैदराबाद, पटना, ये तीन डिवीजन है, तो डिवीजन को एक अलग कर दिए, एक हमारा एक ये कॉलम हो गया, ठीक है, और दूसरा कॉलम हो गया पॉपुलेशन का, ये जो कि वन वे था। अब पॉपुलेशन में भी अब आ गया, पॉपुलेशन में भी आ गया कि आपको मेल और फीमेल, यानी मेल कितना है और फीमेल कितना है, और उसके राइट साइड में हम लोग इसको टोटल लिखते हैं। तो अभी जो पहले जो शिफ्ट था, डिवीजन था, यानी इस एरिया था और पॉपुलेशन था, अब है कि एरिया है ही, लेकिन पॉपुलेशन में अब हमको डिफाइन करना है मेल और फीमेल का पॉपुलेशन अलग अलग शो करना है। तो इस तरह के टेबल को हम लोग कहते हैं टू वे टेबल। थर्ड है थ्री वे। थ्री वे मतलब हो गया कि एक तो आपका डिवीजन हो गया, ठीक है, ये पॉपुलेशन हो गया, तो कितना हो गया, ये तो हो गया वन वे। वन वे में इसको मेल फीमेल को डिवाइड कर दिए तो ये हो गया टू वे। अब हम लोग इसको मेल फीमेल में तो डिवाइड कर ही दिए, अब इसको हम लोग मेल फीमेल में डिवाइड कर दिए, उसके साथ साथ हम लोग उसको, यानी पहले पॉपुलेशन था, पॉपुलेशन को हम लोग यानी डिवीजन और पॉपुलेशन था, अब डिवीजन पॉपुलेशन के अलावा मेल फीमेल है, तो यानी हो गया टू वे। अब मेल फीमेल में भी है कितने लिटरेट हैं कितने इलिटरेट हैं मेल में, और टोटल हो गए। उसी तरह से कितने फीमेल लिटरेट हैं और कितने फीमेल इलिटरेट हैं और इधर टोटल। तो ये हमारा जो डाटा हो गया थ्री वे हो गया, यानी एक तो हमारा डिवीजन हो गया, दूसरा पॉपुलेशन हो गया। पॉपुलेशन में हम लोग मेल फीमेल को इंक्लूड कर दिए तो ये टू वे हो गया, यानी डिवीजन पॉपुलेशन वन वे और डिवीजन मेल फीमेल हो गया टू वे, और डिवीजन के अलावा जो लिटरेट इलिटरेट मेल और फीमेल दोनों को डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा थ्री वे हो गया। और बाकी इधर जो हमारा ये बॉडी हो गया जिसमें लिखा हुआ है दिल्ली, हैदराबाद, पटना, इसका सारा डाटा इसमें इंफॉर्मेशन दे दिया जाएगा। थ्री म्यूचुअली डिपेंडेंट, इसमें है कि म्यूचुअली जो दो आपस में जो हैं, तीन जो है दो तीनों एक दूसरे पर निर्भर हैं, यानी इंटर रिलेटेड क्वेश्चन है। पहला में क्या है, आप इसको थ्री वे के थ्रू आपको कौन सा जवाब मिलेगा। पहला में है कि किसी भी डिवीजन का किसी भी एरिया का पॉपुलेशन इसमें निकल जाएगा, जो कि वन वे में भी था। सेकंड में है कि किसी भी एरिया के पॉपुलेशन को आप सेक्स वाइज डिस्ट्रीब्यूशन आप निकाल सकते हैं, यानी मेल फीमेल के आधार पर किसी भी एरिया के पॉपुलेशन को निकाल सकते हैं। और थर्ड हो गया, यानी थ्री वे में हो गया कि हम लोग पोजीशन ऑफ लिटरेसी भी निकाल सकते हैं, यानी पॉपुलेशन के अलावा मेल फीमेल, मेल फीमेल के बाद हम लोग पोजीशन ऑफ लिटरेसी, लिटरेसी में क्या स्टेटस है वो भी हम लोग शो कर सकते हैं। तो ये हमारा थ्री वे हो गया। एक हो गया कम्प्लेक्स टेबुलेशन। अब हो गया कम्प्लेक्स टेबुलेशन में क्या हो गया कि डाटा जो है टेबल किया गया है, टेबुलेटेड किया गया है, टेबल में बनाया गया है अकॉर्डिंग टू मेनी कैरेक्टरिस्टिक्स। इसमें कई इन्फॉर्मेशन एक साथ दिया हुआ है और ये मिक्स्ड रूप में है, यानी एक रीजन है, रीजन में भी हो सकता है उसको एक मतलब जैसे अगर हैदराबाद हो तो हैदराबाद को भी अगर उसको ब्लॉक वाइज कर दिया या फिर कुछ और रीजन में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, डिवाइड कर दिया, और फिर जो मेल फीमेल उसमें जो लिटरेसी इलिटरेसी, उसके अलावा बोला कि लिटरेट है तो ग्रेजुएट कौन, ग्रेजुएट कितना है, ग्रेजुएट से कम कितना है लिटरेट, तो ऐसे लिटरेसी को भी निकाल, मतलब एक डाटा को हम लोग इसको जब थ्री वे से ज़्यादा हम लोग जब मोर कम्प्लेक्स हो जाएगा, जो कि एक्सप्लेन करना ईजी नहीं होता है, तो उसको हम लोग कहते हैं complex tabulation. When the data are tabulated according to many characteristics it is said to be complex tabulation. तो हम लोग इसको देख लिए। अब देखते हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ टेबल। टेबल बनाएंगे कैसे? तो टेबल बनाने के लिए सबसे पहले जो चार मेजर पार्ट होता है और कुछ माइनर पार्ट्स होते हैं, तो जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स होता है उसको हम लोग देखते हैं। टेबल में सबसे पहले हम लोग एक टाइटल की जरूरत पड़ती है कि टेबल किससे रिलेटेड है, तो टाइटल बना दिए। बॉक्सेड, बॉक्सेड में हो गया कि एक कॉलम कैप्शन हो गया, जैसे कि अगर आप ऐसे अगर बनाते हैं तो इधर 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 चूँकि मैनी फोल्ड में डिवाइड हो जाएगा, मैनी कॉलम्स में डिवाइड हो जाएगा, तो इसको हम लोग कॉलम कैप्शन में ऊपर में जो नाम देंगे ना, कॉलम कैप्शन हो गया। तो ये हो गया सेकंड हो गया बॉक्स हेड, यानी इस बॉक्स का जो हेड हो गया कॉलम कैप्शन हो गया। थर्ड जो है वो है स्टब, यानी इसको कहा जाता है रो कैप्शन। रो कैप्शन का मतलब हो गया कि आप जी इसको ऐसे ऐसे डिवाइड किए थे, तो यहाँ पे मान लीजिए कि आप हैदराबाद का पॉपुलेशन, पटना का पॉपुलेशन, उस तरह से अगर आप शो करना है तो ये आपका जो हो गया वो रो कैप्शन, यहाँ पे जो आप लिखेंगे वो रो कैप्शन हो गया, क्योंकि रो कैप्शन में आप हैदराबाद दिखला रहे हैं, पटना दिखला रहे हैं, इस तरह के कैप्शन को हम लोग कहते हैं रो कैप्शन। फिर अब जो बॉडी हो गया, बॉडी का मतलब हो गया कि आप ऐसे जो ग्राफ बनाएं, ऐसे जो टेबल बनाएं इस तरह से, तो ये जो हमारा पोर्शन होगा जिसमें हम लोग रियल इन्फॉर्मेशन देंगे वो हमारा, इसको हम लोग कहते हैं बॉडी। और फिर प्रेफरेटरी नोट्स होता है। प्रेफरेटरी नोट्स मतलब कि हम लोग जो इसमें जो डाटा दिए हैं वो पॉपुलेशन, अगर मान लीजिए कि पॉपुलेशन है तो पॉपुलेशन क्या है, मतलब हज़ार में है या लाख में है, तो हम लोग ये यूनिट देते हैं ना, उसका यूनिट और मेजरमेंट डिस्क्राइब करते हैं, उसको कहते हैं प्रेफरेटरी नोट्स। उसको हम लोग नीचे में या कहीं भी इसको लिख सकते हैं, या फिर जो भी हम लोग पॉपुलेशन लिखेंगे उसके बगल में लिख देंगे कि ये मिलियन में है। जैसे पटना का पॉपुलेशन हो गया छः मिलियन, यानी साठ साठ लाख पॉपुलेशन एक अंदाज़ा बोल रहे हैं तो साठ लाख हो गया, तो इसको हम लोग सिक्स मिलियन लिखेंगे, तो यहाँ पर सिक्स लिखेंगे, उसके बगल में एम से लिख के इसको इंडिकेट कर देंगे। तो इस तरह से ये हमारा इन्फॉर्मेशन हो गया, इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया टेबल का। अभी कैसे टेबल बनाएंगे, तो टेबल बनाने के लिए बेसिकली कोई रूल नहीं होता है, आप जैसे आप बनाएं, आपके वे में जो सिंपल लगता है आप वैसे टेबल बना सकते हैं, इसके लिए कोई रूल नहीं है। बस टेबल में आप ऐसा बनाएं कि सामने वाला जो भी टेबल दिखता है तो टेबल देख के सब कुछ इन्फॉर्मेशन उसको मिल जाए कि आप जो जो इससे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है सारे के सारे दे जाए। कैसे इसको टेबल बनाएंगे, सबसे पहले तो एक रफ फॉर्म लेगा। टेबल का कंप्लीट एक बनाना डायरेक्ट में मुश्किल होता है, एरर आने का चांस है। तो पहले एक रफ टेबल बनाएं जिसमें सारे डाटा को आप डिवीजन करें कि कैसे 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 कहाँ कहाँ पे डालेंगे, कौन रो में आएगा, कौन कॉलम में आएगा और कॉलम में कैसे कैसे उसका डिवीजन होगा, इन सारे को आप एक रफ फॉर्म में बना लें। दूसरा है कि उसके बाद आप एक टाइटल लें, या एक या दो टाइटल जो भी है, इधर इसका डिवीजन में टाइटल ले, इधर पॉपुलेशन एरिया में, मतलब इधर भी टाइटल है, दो दो टाइटल आप लें, they should be adjacent. और उसमें जो हम लोग टाइटल में जो कॉलम बनाएंगे वो हम लोग अगल बगल बनाएंगे, जैसे कि मेल फीमेल है तो हम लोग अगल बगल बनाएंगे और इसके बगल में टोटल लिखेंगे। तो इससे क्या होगा ना कि कंपेयर करना आसानी हो जाएगा। जैसे कि मेल का पॉपुलेशन अगर दस है तो फीमेल का आठ है, तो इस तरह से एक कंपेरेटिवली हो जाएगा। और उसके बगल में एक टोटल का ऑप्शन रखेंगे ताकि सारे को आप ऐड कर सकें और आपको पता चले कि मेल फीमेल के जोड़ के कितना हो गया और मेल का अलग कितना हो गया, वो आगे हम लोग प्रोसेस में देखेंगे। और जो थर्ड में है कि एडिशन ऑफ रोज और टोटल, हम लोग जो भी रो कॉलम बनाएंगे तो इधर हम लोग यहाँ पे हम लोग लास्ट वाला में जो है टोटल का ऑप्शन रखेंगे। तो जितना ऊपर से डाटा है, एक तो वर्टिकली सबका टोटल टोटल इधर यहाँ पे एक टोटल होगा जो कि इस सारे इन्फॉर्मेशन को दे देगा, और एक होगा ऊपर से नीचे की ओर टोटल जो कि इसके सारे इन्फॉर्मेशन का एडिशन रहेगा। तो टोटल हो गया, यहाँ पे टोटल हो गया और यहाँ पे टोटल हो गया, यानी दो टोटल आप दे सकते हैं।
अब हो गया एडिशन ऑफ कॉलम टोटल, ठीक है। Every column of table should be completely filled. और टेबल जो भी आप बनाएंगे उसका जो डाटा का जो टेबल है ये कम्प्लीटली फिल्ड होना चाहिए, जो भी कॉलम्स है। अगर कुछ नहीं है उस टेबल में तो आप जीरो डालें, लेकिन कम्प्लीटली टेबल फिल्ड होना चाहिए। ये हमारा टेबल का जो लास्ट का जो हमका जो मेथड है। और फिर हम लोग देखेंगे तो टेबल का बेसिकली ये प्रारूप रहेगा, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। टेबल में बॉक्स हेड यहाँ पे रहेगा, ठीक है। पहले तो टाइटल ऊपर डाल देंगे किसके लिए टेबल है। बॉक्स हेड मतलब जैसे कि पॉपुलेशन डालना तो पॉपुलेशन डाल दिए, यहाँ पे डिवीजन लिख दिए, रो कैप्शन, रो कैप्शन में हम डिवीजन लिख दिए, यानी किस किस एरिया का हम पॉपुलेशन ले रहे हैं। फिर पॉपुलेशन को हम लोग इसको डिवीजन किए मेल में, फिर इसको कर दिए फीमेल में, ठीक है। अब मेल को हम लोग दो भाग में डिवाइड कर दिए, इलिटरेट, लिटरेट। और यहाँ पे हम लोग छोटा सा एक टाइटल कॉलम बना भी सकते हैं, नहीं भी बना सकते हैं, अगर बनाएंगे तो ज़्यादा आसानी होगी। और फीमेल में भी उसी तरह से लिटरेट, इलिटरेट और उसके बाद एक कॉलम बना लें। और जितना भी डाटा है एक राइट साइड में आप टोटल का एक कॉलम ले लें, ताकि आप इधर का जितना भी डाटा है ना आप इसको इसमें जोड़ते चले जाएं। और जो लास्ट में जो आप टेबल का जो एंड पॉइंट होगा यहाँ पे आपके सारे इन्फॉर्मेशन को आप एक टोटल कर दें, यानी टोटल आप दो जगह लिखें, एक तो टोटल यहाँ पे आप लिखें, ठीक है। यहाँ पे टोटल लिखने का मतलब कि आप जो वर्टिकली कॉलम में जितना है उस डाटा को सभी एक जगह ऐड कर रहे हैं। और दूसरा हो गया कि टोटल आप इधर लिखें ताकि इधर जितना भी हॉरिजॉन्टल डाटा है इधर को आप सबको एक साथ ऐड करें। और फाइनली ये जो डाटा है वो ऐसे और इधर से दोनों जोड़ कर सेम आना चाहिए। ये हमारा टेबल का रूल रहता है। हालांकि इसको हम लोग बढ़िया से समझेंगे, हम लोग आने वाले आने वाले जो दिनों में इसको जो क्वेश्चन इससे रिलेटेड सॉल्व करेंगे तो बहुत क्लियर कट समझ में आएगा कि कैसे होगा। यहाँ पे तो पहले हम लोग डिवीजन या रो कैप्शन डालेंगे, रो कैप्शन के बाद उसका एंट्री डालेंगे। सब एंट्रीज मतलब होगा जैसे हैदराबाद हो गया, पटना हो गया, दिल्ली हो गया, तो ये हमारा सब एंट्रीज हो गया। और ये हमारा बॉडी हो गया। ये हमारा बॉडी में मतलब इस सारा हमारा इन्फॉर्मेशन जितना भी डाटा है वो हम लोग इसमें लिखेंगे। जैसे हैदराबाद के लिए जो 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 है और पटना के लिए जितना भी सारे जो डाटा इसमें हम लोग लिखेंगे उसको हम लोग कहते हैं the body. उसके बाद में हम लोग सारा जो टोटल टोटल है दोनों तरफ साइड के लिए। अब यहाँ पे फ्री यहाँ पे लिखेंगे फुट नोट्स। फुट नोट्स में कि क्यों आप डाटा बनाए थे, क्या था, तो उसके लिए आप फुट नोट्स कुछ लिखें। सोर्स नोट्स, सोर्स नोट्स में है कि आपका जो डाटा आप लिए कहाँ से लिए, तो आप इसको लिख भी सकते हैं। अगर एग्जाम में तो हमको लगता है बहुत ज़्यादा, लेकिन सोर्स नोट लिख सकते हैं कि आप क्वेश्चन के अनुसार आप लिखे हैं, क्वेश्चन में जो दिया हुआ था डाटा उसके आधार पर आप टेबल बना रहे हैं, उससे ज़्यादा आप इसको कुछ नहीं लिख सकते हैं। एक सिम्बॉलिक स्ट्रक्चर होता है मेन टेबल का, और ऑल डाटा इसमें जो है इन इंटर्ड होता है, जितना भी डाटा इसमें इंटर किया जाता है रो और कॉलम में वो वही मिलके आपको टेबल को कंप्लीट करता है, यानी कंप्लीट आपका जो होना चाहिए टेबल।
तो इस तरह से हम लोग टेबुलेशन को हम लोग फॉर्मेशन कर सकते हैं, हम लोग टेबल बना सकते हैं। आने वाले दिनों में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है bpsc और कैसे हम लोग इसको आसानी से बना सकते हैं बहुत ही सिंपल वे में। Then okay friends, thanks thanks for watching. Okay, bye bye, take care.